तो हम इस धरती पर आए हैं इंसान रूप लेके, और इंसान रूप लेके आएंगे तो कुछ ना कुछ कमी होगा बेटा, है ना, कुछ ना कुछ कमी होगा, हम परफेक्ट नहीं हो सकते। तो मेरे कुछ निगेटिव चीजों को अगर कोई प्रमोट करके दो चार पैसे कमा रहा है तो उसको नहीं रोकना चाहिए। बहुत बेरोजगारी है, भूखमरी बढ़ जाएगा, बेचारे लाचार लोगों को काम, खाने कमाने का हक है। हाँ, उससे कोई पॉजिटिव इंपैक्ट नहीं है, लेकिन तुम लोगों को भी तो चाहिए ना। पबजी गेमर्स, यूट्यूबर्स और नाचने गाने वाले तुम्हारे आइडियल, तुम्हारे, तुम ऐसा बनना चाहते हो, जिंदगी में शॉर्टकट लेना चाहते हो। आज तुम एक इंडिया के सबसे बड़े साइंटिस्ट के नाम नहीं पता होगा तुमको, इंडिया के सबसे बड़े <clears throat> doctor का नाम नहीं पता होगा, लेकिन तुमको यूट्यूबर का नाम पता होगा, तुमको आधे कपड़ों में नाचने वालों का नाम पता होगा। तो सबको हक है कमाने खाने का, फर्क बस इतना सा होता है, किसी के काम से पॉजिटिव इंपैक्ट होता है, किसी के काम से निगेटिव इंपैक्ट होता है। इसमें क्या हो गया? <laughs> चलो चलो, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। अब अब देखो क्या फर्क है कि हम लगातार बारह घंटे पढ़ाते हैं, इसको कोई अप्रिशिएट नहीं करता। हाँ तुम करते हो, तुम तो मेरे बच्चे हो, तुमको फायदा होता है तो तुम करते हो, लेकिन इस चीज को क्या किसी ने कवर किया कि लगातार बारह घंटे पढ़ाया और एक दिन में, दो दिन में बीस लाख लोगों ने देखा, दो दिन में, दो दिन में बीस लाख लोगों ने देखा, और उसी एनर्जी से, उसी कंटेंट से पूरा इलेवेंथ ट्वेल्थ पढ़ा दिया, लगातार चार दिन में पच्चीस घंटे से ज्यादा क्लास ले लिया। इन सब चीजों को कोई नहीं देखता है। और कोई निगेटिव चीजों को लेके करेगा तो ठीक है यार, कोई बात नहीं, सबको कमाने खाने का हक है। चल देख पर, और तू भी तो वही है, तू भी तो उसी में से है, इधर उधर घूमता रहता है। पढ़ लिख लिया कर, पढ़ लिख लिया कर बेटा, जीवन में कुछ ऐसा कर जिससे तुम्हें अपने आप को जब आईना में देखोगे तो गर्व महसूस हो, शर्म ना आए। One ampere passing through the loop, passing through the loop, then the magnetic moment of the loop is, magnetic moment of the loop it current into area. देखो ये ना जो फर्जी यूट्यूबर्स है ना, फर्जी, फर्जी, एकदम फर्जी, टिकटॉक का टाइप फर्जी यूट्यूबर्स, ना तो पढ़े लिखे हैं, ना तो पढ़ाई लिखाई की इंपॉर्टेंस को समझते हैं। अरे भाई तुम बीस मिनट का वीडियो बनाते हो कॉमेडी, उसको लोग स्किप करके देखते हैं, सुन, उसको लोग स्किप करके देखते हैं, कभी हंसते हैं, मुस्कुराते हैं, स्किप करके देखते हैं। और जब हम पढ़ा रहे होते हैं ना रेगुलर बेसिस पे दो ढाई घंटे का लेक्चर, बच्चा एक सेकंड स्किप करके नहीं देख सकता। क्या इस चीज की गंभीरता को समझ पाए कि जब तुम्हारा बीस मिनट, पांच मिनट, पंद्रह मिनट का वीडियो कोई लगातार नहीं देख सकता, जबकि तुम उसमें हंसा रहे हो, कॉमेडी कर रहे हो, तो दो घंटे की लेक्चर ऑनलाइन में इंटरेस्ट बना के रखना और उसको देख पाना कितना मुश्किल होता होगा।
और कितना प्रेशर झेला है उस टीचर ने ऑनलाइन मोड में, जिसके सामने टीचर नहीं है, बच्चे नहीं है, सिर्फ कैमरा है। इंसान के नाम पे ना सामने कंप्यूटर एक कैमरा होता है। और ये एज्यूम करके कि हमारे सामने हजारों बच्चे बैठे हैं, वो समझ रहे हैं, नहीं समझ रहे हैं तो उसके लिए और जान लगाएं, अगर इस तरीके से नहीं समझे तो चार तरीके से उसको समझाएं, उसमें इंटरेस्ट डेवलप करके रखना। लगातार 12 घंटे, 8 घंटे, 6 घंटे, 4 घंटे की क्लास तो नॉर्मल होती है। तो ना तो तुम पढ़े लिखे, तुम्हारा नजरिया ही नहीं है यार समझने लायक, आईक्यू नहीं है तुम्हारा समझने लायक। सुनो, 10 मिनट का कॉमेडी का तो ट्रेंड है, हर बेरोजगार आदमी क्या कर रहा है, चलो ना दो कॉमेडी वीडियो बनाते हैं, हर बेरोजगार आदमी दो कॉमेडी वीडियो बनाते हैं, हर बेरोजगार आदमी दो कॉमेडी वीडियो बनाते हैं। अरे कुछ ऐसा कर जिससे देश, दुनिया और भविष्य को फायदा हो। मजाक नहीं है। हजार किलोमीटर, 500 किलोमीटर, 400 किलोमीटर दूर बैठा हुआ बच्चे को पढ़ा पाना और एक सेकंड भी वो स्किप ना करे, क्योंकि एक सेकंड भी स्किप करेगा तो अगला सेकंड उसको समझ नहीं आएगा। फिजिक्स है ये, केमिस्ट्री है ये, समझ नहीं आएगा। उस इंस्टेंट पे लगातार 4 घंटे उसको इंटरेस्ट बना के दिखा दिखाना, कंटेंट डिलीवर करना, मुश्किल सवाल कराना, कंसेप्ट को समझाना, जबकि उसके पास एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है कि वो एक बटन दबाएगा और एग्जिट, और तुरंत से तुम्हारा कॉमेडी वीडियो देख सकता है। लेकिन बच्चा लगातार वो रिकॉर्डेड लाइव लेक्चर पढ़ रहा होता है, रिकॉर्डेड लेक्चर देख रहा होता है। कैसे कैसे? बेवकूफ कहेंगे। पढ़ो। और उस बच्चे के पेन के सम, पेन को समझो यार, बच्चे के पेन को भी समझो कि लगातार बच्चा 2 बजे से 6 बजे तक, या यकीन बैच अपन पिछले साल भी पढ़ाते थे तो सुबह 9 बजे से 2 बजे तक लगातार ऑनलाइन मोड में लेक्चर देखना, नोट्स बनाना, पढ़ाई करना, जबकि डिस्ट्रैक्शन के हजारों ऑप्शन है उसके पास, लेकिन बच्चा पढ़ रहा है। उस टीचर की महानता को देखो, जितने भी लोगों ने भी सर्वाइव किया ऑनलाइन टीचिंग को, ऑनलाइन टीचिंग के पेन को झेला है, उससे कभी जाके पूछा है, उससे जाके पूछो कि ऑनलाइन पढ़ाना इतना आसान कभी नहीं था। आज भी इंडिया में 50% से ज्यादा लोगों से जब मैं मिलता हूं, टीचर से मिलता हूं, तो कहते हैं नहीं यार ऑनलाइन नहीं, ऑफलाइन हो, बच्चे सामने बैठे हो तो हम उसको पढ़ाएं, ऑनलाइन नहीं यार, ऑनलाइन में तो समझ ही नहीं आता है, ऑनलाइन में तो समझ ही नहीं आता है किसको पढ़ा रहे हैं किसको नहीं पढ़ा रहे हैं, बच्चे कन्विंस बच्चे को कन्विंस कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, समझ ही नहीं आता है ऑफलाइन में। <laughs> खाली रूम को देख के थोड़ी ना पढ़ाया जाता है। आज भी 50, 60, 70% लोगों का ये कहना है कि नहीं यार, नहीं नहीं नहीं, ऑफलाइन इज बेस्ट। लेकिन उस ऑनलाइन में आज भी ऑफलाइन खुलने के बाद भी लगातार 4 घंटे, 6 घंटे, 7 घंटे वो बच्चा पढ़ रहा है और टीचर पढ़ा रहा है उस इंटरेस्ट के साथ, उस कंसंट्रेशन के साथ, यह आसान काम नहीं है। होता है सब में कुछ ना कुछ कमी होता है, लेकिन एक कमी को उठा के उसी को पॉइंट आउट करते रहना लगातार, अरे भाई एक तो तुम दिमाग से पैदल, ऊपर से तुम बेरोजगार, ऊपर से तुम्हारा कंटेंट की कमी। हाँ ट्रेंड है, कोई भी गाना लगा के कुछ भी नाच लिया, कॉमेडी वीडियो बना लिया, अरे कुछ कर ढंग का, कर ढंग का जीवन में। और रोल मॉडल लोग बना रहे हैं उसको, डैश इंसान, डैश जानवर, डैश पॉइंट, डैश डैश, अरे डैश जीवन में डैश ही रहेगा। चला इधर देख।